Hello friends, welcome to swing trade. Friends, अभी वीडियो शुरू करने से पहले अभी ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, ये वीडियो हमारा इस स्टॉक में, इस वीडियो में हम आठ स्टॉक कवर करेंगे, जो कि एट स्टॉक को मैं आपको बाइंग लेवल भी बताऊंगा और इसका टारगेट प्राइस भी बताऊंगा। उस टारगेट प्राइस पे आपको प्रॉफिट बुकिंग जरूर कर लेना है, जो कि swing trade के लिए हम ये स्टॉक बता रहे हैं। जो भी हमारा पुराना सब्सक्राइबर है उनके पास में जरूर ये स्टॉक रहेगा। जो नया सब्सक्राइबर, काफ़ी सारे नया सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं, नया व्यूअर जुड़े हुए हैं, मैं आप सबके लिए वीडियो बनाया हूँ, तो आप वीडियो जरूर देख लीजिए, आखिर तक देखिए, आपको पता चल जाएगा किस बेसिस पे मैं बता रहा हूँ और कौन से टारगेट पे आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए। फ्रेंड्स, मैं आपको जरूर फिर से दोबारा आपको रिपीटेशन कर रहा हूँ, ये सारे swing trade stocks है, इसको आप बिल्कुल अपना longterm पोर्टफोलियो में मत रखिएगा, इसको आप swing trade पे लेना है। तीस चालीस पचास परसेंट, कहीं पे भी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट का भी प्रॉफिट मिल सकता है, वहीं पे प्रॉफिट बुकिंग करके इमीडिएटली निकल जाना है। हमारा जो रिस्क रिवार्ड रेशियो है हमारा फेवर में है। जो भी stock market में थोड़ा सा, जिनको थोड़ा सा एनालिसिस पता है तो वो ज़रूर मेरी बात से बिल्कुल एग्री कर सकते हैं, ठीक है। आप वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए। अगर आप मेरी बात से सहमत है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि हमारा रिस्क रिवार्ड रेशियो हमारा फेवर में है कि नहीं, ठीक है। और ये जो वीडियो में मैंने जो स्टॉक का नाम बताया हूँ तो इसमें प्रॉफिट मिल सकता है कि नहीं, आपको क्या लगता है? आपको अगर सही में लगता है कि प्रॉफिट मिल सकता है तो आपका पोर्टफोलियो में अगर कौन सा कौन सा स्टॉक है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, ठीक है। और एक वीडियो हमने पोस्ट किया है, आपने ज़रूर अगर नहीं देखे होंगे तो ज़रूर आप ये वीडियो देख लीजिएगा। आपको मैं पहले से बोल देता हूँ, इसमें 25 मिनट टाइम लगा है, तो टाइम को आप हमेशा इतना इंपॉर्टेंस मत दीजिए कि 25 मिनट से स्टॉक में इतना ज़्यादा टाइम आप क्यों ले रहे हो। फ्रेंड्स, हर एक चीज़ को बताना ज़रूरी है, क्योंकि जहाँ पे हार्ड मॉर्निंग हमने अपना मेहनत का खून पसीना का मेहनत का कमाई की जगह जब हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और एक मिनट में हम इमीडिएटली लॉस बुक करके चले जाएंगे, हमारा खुद का पैसा का नुकसान करके चले जाएंगे, मैं नहीं चाहता हूँ। इसीलिए मैं आपको ये वीडियो बनाया हूँ, जो कि हर एक चीज़ हर एक पैरामीटर पूरा बारीकी से समझाया हूँ, ठीक है। लेकिन वो चीज़ आप जज कर सकते हैं, मैं सही बोला हूँ कि गलत बोला हूँ, आपके हाथ में है, ठीक है। लाइक करेंगे डिसलाइक करेंगे वो आपके हाथ में है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। मैं अपना बेस्ट देने की, एफर्ट देने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। चलिए वीडियो पूरा आखिर तक देखिए, आपको पता चल जाएगा सारे जो स्टॉक के बारे में बताया मैंने बीस स्टॉक उसमें कवर किया हूँ। ये ट्वेंटी स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में रहेगा तो आपको बिल्कुल लॉस में सेल करने की जरूरत नहीं है। आप बोलेंगे आपने तो पचास स्टॉक बताया, हंड्रेड स्टॉक्स बताया है, तो उस सारे स्टॉक का क्या है? फ्रेंड्स, मैं जो स्टॉक मैं एक बार डिसीजन लेता हूँ उसमें swing trade का पोजीशन बनाने के लिए, वो स्टॉक में पोजीशन अगर बनता है, जब तक प्रॉफिट नहीं आता है तब तक हम लॉस में मैं निकलता नहीं हूँ, ठीक है। मेरा ये पर्सपेक्टिव है, आपको भी पता है, ठीक है। तो चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ, आपको काफ़ी लेट भी हो रहा है। अभी देखिए पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि I D F C. I D F C को क्यों सिलेक्ट किया हूँ पहले मैं आपको बता देता हूँ। इसका रिजल्ट आया है, रिजल्ट एक बेहतरीन रिजल्ट पोस्ट किया है। अगर हम देखेंगे तो रेवेन्यू देखेंगे 3900 करोड़ का रेवेन्यू था सितंबर में। अभी अगर रेवेन्यू देखते हैं तो इकतालीस सौ करोड़ का रेवेन्यू है। अगर हम प्रॉफिट देखते हैं, प्रॉफिट में बढ़िया सा इंप्रूवमेंट है, जहाँ पे 101 करोड़ का प्रॉफिट था। अभी का अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं, वहाँ पे सितंबर में 152 करोड़ का profit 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 net profit निकला है। तो एक बढ़िया सा प्रॉफिट यहाँ पे निकला है। तो इसी बेसिस पे हमने स्टॉक को सिलेक्शन किए हैं, ठीक है। तो इस स्टॉक में अगर पोजीशन बना के चलते हैं, अभी अगर करंट मार्केट प्राइस से अगर हम पोजीशन बना के चलते हैं 51 पे, अगर हम टारगेट रखेंगे 69 तक टारगेट रख के चल सकते हैं। इसमें हमें एक 36 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये पहला स्टॉक है। सेकंड स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि दौलत इन्वेस्टमेंट है। फ्रेंड्स ये मुझे लगता है ये स्टॉक आपको 41 परसेंट ईजिली कमा के देगा, ठीक है। अगर ये स्टॉक में आप पोजीशन बना के चलेंगे, इसका ट्रैक रिकॉर्ड भी उसी हिसाब से, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, ठीक है ना। तो ये स्टॉक में बिल्कुल आप पोजीशन बना के चल सकते हैं। आपको अभी बाइंग मार्केट प्राइस में आप बाय कर बाय करके चल सकते हैं, जो कि एटी नाइन रुपीज़ के पास में चल रहा है। ये स्टॉक को अगर आप एटी नाइन के प्राइस पर अगर बाय करके चलते हैं, आपका जो टारगेट रहेगा 127 के पास में आप प्रॉफिट बुकिंग करके चलिएगा, ठीक है। जो भी आपको इसमें ये स्टॉक में आपको 41 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, दौलत इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तीसरा स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। अगर आपका आपको ये पूरा डिटेल एनालिसिस चाहिए, हमारा चैनल पे जरूर विजिट कर लीजिएगा, इसके बारे में हमने डिटेल एनालिसिस वीडियो बनाया हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। क्योंकि काफ़ी सारे फ्रेंड्स हमारा ये भी नहीं चाहते हैं कि डिटेल्स एनालिसिस करें हर एक वीडियो में, वो चाहते हैं कि फटाफट आप बता दो, बस टारगेट लेवल बता दो, बाइंग लेवल बता दो, उतना बस काफ़ी है। ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। जहाँ पे हम एक मोबाइल खरीद करने जाते हैं ना, जहाँ पे इतना टाइम वो इन्वेस्ट करते हैं एक मोबाइल दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करने के लिए, यहाँ पर तो हम लाखों रुपये इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। आप क्या सोच रहे हैं, क्या मतलब यहाँ पे काफ़ी सारे इन्वेस्टर हैं जो भी हमारा वीडियो देखते हैं ना, उनका पोर्टफोलियो साइज तो ऐसा भी है फिफ्टी लैक्स का भी पोर्टफोलियो साइज है, ठीक है। तो उसी हिसाब से जब इतना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो थोड़ा सा तो टाइम तो देना पड़ेगा ना, वो खुद का हार्ड अर्न मनी ऐसे हम फेंक नहीं सकते हैं। खुद का एनालिसिस करके ज़रूर लेंगे, ठीक है। आप खुद का एनालिसिस भी ज़रूर कीजिए। marksans pharma है फ्रेंड्स, हमने बाय करने के बाद में भी ये स्टॉक यहाँ पर यहाँ तक आ चुका है, लेकिन मेरे हिसाब से आप करंट मार्केट प्राइस से भी बाय करके चल सकते हैं। अगर आपको इसमें पोजीशन बनाने के लिए और एक लेवल आप ढूंढना चाहते हैं, मुझे ऐसा लगता है स्टॉक अगर यहाँ तक आ जाए तो आपके लिए और एक अपॉर्चुनिटी बन के आ सकता है, जो कि 54 का लेवल है स्टॉक में, मुझे ऐसा लग रहा है आ सकता है, लेकिन मुझे नहीं मालूम आएगा कि नहीं आएगा, मुझे नहीं मालूम है, क्योंकि जहाँ पे यहाँ पे एक सपोर्ट टूट चुका है, मुझे ऐसा लगता है स्टॉक यहाँ से फिसला है, हो सकता है यहाँ तक आ जाए, लेकिन ये चीज़ मुझे नहीं मालूम है। अगर मुझे पता होता तो मैं यहाँ पे पोजीशन बना के नहीं बैठा होता, ठीक है। तो लेकिन फिर भी अगर आपको बाई करना है, अभी ये लेवल पे बाई करके चल सकते हैं। अगर इंतजार करना चाहें तो 54 का लेवल को भी इंतजार करके चल सकते हैं। अभी का लेवल पे अगर आप बाई करके चलते हैं 57 का लेवल पे, आपको जो टारगेट रहेगा 97 का टारगेट तक आप रह के चल सकते हैं। इसमें आपको एक 67 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। इसका अगर हम प्रॉफिट, ये इसका अगर हम रिजल्ट भी देख लेते हैं रिजल्ट में देखिए, स्टॉक में अगर देखते हैं रिजल्ट है कंपनी में 356 करोड़ का जो सेल्स था सितंबर में, अभी का अगर हम देखते हैं सितंबर में यहाँ पे 361 करोड़ का सेल्स है। सेल्स में तो थोड़ा सा इंप्रूवमेंट है। अगर हम प्रॉफिट देखते हैं, प्रॉफिट में थोड़ा सा डिक्लाइन है, जो कि पिछले क्वार्टर में 51 करोड़ का था, अभी सिक्स फोर्टी सिक्स करोड़ का है। तो यहाँ पे अगर क्वार्टर टू क्वार्टर भी देखेंगे तो यहाँ पे डिक्लाइन है, जो कि पिछला क्वार्टर में 63 करोड़ का था, अभी 46 करोड़ का है। फ्रेंड्स, सेल्स में तो हुआ है, सेल्स तो हुआ है, सेल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ पे तो मेहनत किया है कंपनी ने, सेल्स भी तो किया है। तो अगर प्रॉफिट में थोड़ा सा, नेट प्रॉफिट में थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है, इसे हमें कोई एक ही क्वार्टर देख के हम जज नहीं कर सकते हैं। कंपनी डेट फ्री कंपनी है, प्रमोटर प्लेज जीरो है, आरओसी देखिए 39 का आरओसी है। तो ये सब चीज़ जब आपको देखता है ना तो आपको इसमें बिल्कुल शक नहीं होना चाहिए, ठीक है। आप इस स्टॉक में बने रह सकते हैं, जो कि 67% का आपको प्रॉफिट इस स्टॉक से मिल सकता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे। मुझे ऐसा लगता है, मेरा ये मानना है, ये स्टॉक में हमें थ्री मंथ्स में एक 29% का गेन मिल सकता है, लेकिन जो भी डिसीजन लेना है आपको जरूर लेना है। गुड एयर कंपनी में मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक 1325 तक इसका टारगेट अचीव हो सकता है, जो कि थ्री मंथ्स में। अभी का करंट लेवल पे अगर बाई करके चलेंगे 1025 का अगर 23 पे अगर बाई करके चलते हैं अभी का करंट मार्केट प्राइस पे, इसमें आपको 29% का गेन मिल सकता है विद इन थ्री मंथ्स, ठीक है। अगर इसका हम अगर एक बार एनालिसिस एक बार देख लेते हैं गुड ईयर में, फ्रेंड्स एक स्मॉल कैप कंपनी है, three two thousand three hundred crore का मार्केट कैप है। अगर इसका डेट फ्री कंपनी है, आरओसी देखेंगे 20 का आरओसी है, 21 का, प्रमोटर प्लेज जीरो है, ऑल टाइम हाई देखेंगे 1332 का है, अभी 30% करेक्शन पे है, हम देख हमारे पास में अभी अवेलेबल है, ठीक है। ये टायर इंडस्ट्रीज में है। अगर इसका हम प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे सेल्स अगर देखेंगे तो सेल्स में तो इंप्रूवमेंट है। पहले सितंबर में 481 करोड़ का सेल्स था, अभी अगर सेल्स देखते हैं सितंबर में 698 करोड़ का सेल्स है। सेल्स में तो बढ़िया सा इंप्रूवमेंट है। अगर हम प्रॉफिट देखते हैं, पहले 49 करोड़ का प्रॉफिट था, अभी अगर देखते हैं 39 करोड़ का प्रॉफिट है, प्रॉफिट में डिक्लाइन है। अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखते हैं, यहाँ पे 27 करोड़ का था, अभी 39 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंप्रूवमेंट है। अगर हम ईयर ऑन ईयर देखते हैं, यहाँ पे डिक्लाइन है, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से इस स्टॉक में आपको बढ़िया सा अभी टारगेट देखने को मिल सकता है। ये जो swing trade में आपको बिल्कुल 1325 का लेवल तक आपको विद इन थ्री मंथ्स में ये टारगेट अचीव हो सकता है। फ्रेंड्स आप बने रहिए, अगर बने हुए हैं, अगर न्यू पोजीशन बनाना चाहते हैं तो भी बन, बन के चल सकते हैं, बना के चला सकते हैं। फ्रेंड्स और एक स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि repco home finance है, ठीक है। इस स्टॉक में मुझे ऐसा लगता है इसका भी रिजल्ट आ चुका है, एक बार रिजल्ट हम देख लेते हैं, उसके बाद में मैं आपको लेवल के बारे में बताऊंगा। अगर रेपको फाइनेंस के बारे में बात करेंगे, 1800 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर इसका हम देखते हैं यहाँ पे ऑल टाइम हाई देखिए 924 का, अभी अगर देखते हैं यहाँ पे 300 के बिलो 300 अवेलेबल है, तो मतलब यहाँ पे थ्री टाइम्स पोटेंशियल है ये स्टॉक में, आपको प्रॉफिट मिल सकता है। लेकिन हम कौन सा लेवल तक जाएंगे आप आखिर तक बने रहिए, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे अगर हम प्रॉफिट देखेंगे तो पहले सितंबर में 84 करोड़ का प्रॉफिट था, अभी अगर देखते हैं 86 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट तो थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर, ठीक है। अगर सेल्स भी देखेंगे, सेल्स में 330 करोड़ का सेल्स है। तो कंपनी में अगर हम देखते हैं तो आज इट इज इन्वेस्टर का भी डाटा वही सेम दिखा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे एफ आई का थोड़ा सा डाटा में थोड़ा सा चेंज है, जो कि पहले था 17.92, अभी 17.61 है, और बाकी सब आज इट इज है। तो इस हिसाब से कंपनी तो प्रॉफिटेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो होम फाइनेंस है ये तो रेपको तो कंपनी तो प्रॉफिटेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इसका हम बाइंग रेंज देखेंगे, अभी का मार्केट प्राइस पे अगर बाई करके चलते हैं 293 पे, अगर आप 422 तक होल्ड करके चलते हैं ये स्टॉक में, आपको एक 44% का गेन मिल सकता है। ये मेरा टारगेट है, आपको 3 टू 6 मंथ्स में ये टारगेट आपको जरूर अचीव हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आप सोचते हैं इसको ऑल टाइम हाई तक रखेंगे तो आपको ज़्यादा दिन लग सकता है। ऐसा हो सकता है वो स्टॉक में आपको 2 साल के लिए इंतजार करना पड़े। लेकिन ये छोटा-छोटा गेन अगर आप लेते रहेंगे ना, आपको साल में 2-4 बार, बार ऐसे गेन लेने का मौका भी मिल सकता है, ठीक है। इस साल में अगर ऐसे 2 बार मौका मिल गया आपको 80% भी हो सकता है, ठीक है। मैं जेन्युइन चीज़ बता रहा हूँ, जो, जो प्रैक्टिकली है वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। मेरा बात को आप एग्री कर सकते हैं या डिसएग्री भी कर सकते हैं, वो आपके हाथ में है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, जो कि स्पंदना स्पूर्ति के बारे में बात करेंगे। ये स्टॉक में भी मुझे ऐसा लगता है यहाँ तक का जो फाइव एट, जो सॉरी एट सिक्सटीन का टारगेट आपको, या आपको भी 6 months to 3 months to 6 months के अंदर ये स्टॉक अचीव हो सकता है। अभी का करंट मार्केट प्राइस अगर देखेंगे 523 पे चल रहा है। अभी के हिसाब से अगर ये स्टॉक को आप लेके चलते हैं अपना पोर्टफोलियो में, आपको एक 56% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स इस स्टॉक में, ठीक है। इस स्टॉक में आपको एक 56% का गेन मिल सकता है। इसका अभी रिजल्ट नहीं आया है, लेकिन फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आप देखिए ना हर एक क्वार्टर में इसका सेल्स इंक्रीज होते जा रहा है, सेल्स तो बढ़ते जा रहा है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, प्रॉफिटेबल फाइनेंस कंपनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और इतना बड़ा सा एक यहाँ पे देखिए बुक वैल्यू के पास में नियरेस्ट ट्रेड हो रहा है। यहाँ पे देखेंगे ना, यहाँ पे 422 इसका बुक वैल्यू है। अगर हम देखते हैं यहाँ पे करंट प्राइस 525 पे, अगर इसी हिसाब से आप बजाज फाइनेंस देख लीजिए, वैल्यूएशन का भी आपको यहाँ से पता चलना बहुत ज़रूरी है। अगर हम जो स्टॉक बाय कर रहे हैं उसका वैल्यूएशन क्या है। बजाज फाइनेंस देखिए 646 है, इसका करंट लेवल प्राइस देखिए जो कि 7500 है। तो इस हिसाब से 10 टाइम्स हम लोग पे कर रहे हैं बुक वैल्यू से ऊपर, ठीक है। तो इसी हिसाब से कंपनी भी ब्रांड है, ब्रांड के हिसाब से पे करने के लिए हर कोई मार्केट भी डार्लिंग बना के रखा हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंपनी Multibagger स्टॉक है वो स्टॉक, लेकिन ये स्टॉक में हमारा रिस्क नहीं है, ये आप सोच के चलिए। मैं बजाज फाइनेंस में अभी एंट्री करने के लिए क्यों आपको अवॉइड कर रहा हूँ, वहाँ पे जब प्राइस आएगा ना 200 डे मूविंग एवरेज के पास में, कोई भी थोड़ा सा ऑल टाइम हाई से 20% का करेक्शन आ जाने दीजिए, वो मिलेगा मिलेगा, जो भी बोल रहा है ना ऐसा मिलेगा नहीं, मिलेगा, मैं आपको प्रूफ के साथ में भी बताऊंगा, लेकिन हमेशा वो वक्त नहीं होता है, ठीक है ना। जब एक Multibagger स्टॉक है जहाँ पे जो stock market का डार्लिंग है वो स्टॉक हमेशा ऐसे गिरता नहीं है, वो साल में एक ही बार गिरता है, ठीक है। एक बार उसका टाइम आएगा, हर एक साल में, हर एक डेढ़ साल में एक बार उसका टाइम आएगा, उसका टाइम तो आने दीजिए, तब हम खरीद करेंगे। अभी तो ये स्टॉक का टाइम है ना, ये स्टॉक में हमारा रिस्क रिवार्ड जो है हमारा फेवर में। अभी अगर हम लेके चलेंगे तो अभी कितना गिर सकता है, अगर हम देखेंगे स्टॉक देखिए ना बिल्कुल बॉटम पे चल रहा है अभी, और कहाँ गिरेगा देखिए ना, कितना साल का डाटा आप देख रहे हैं, जहाँ पे कोरोना के पास में था, कोरोना में चार सौ पंद्रह के पास में था, तो सारे स्टॉक ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं, तो अभी फिर भी ये उसी लेवल पे चल रहा है। यहाँ से थोड़ा सा हंड्रेड पॉइंट्स का जंप हुआ है जो कि डेढ़ साल हो गया है। तो आपको क्या लगता है ये स्टॉक नहीं जाएगा यहाँ ये इस लेवल तक? इस लेवल तक अगर आप रखते हैं ना तो आपको फिफ्टी फाइव परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। लेकिन चॉइस फ्रेंड्स आपका रहेगा, ठीक है, क्योंकि जब आपका इन्वेस्टमेंट आपका है तो आपका चॉइस भी आपका रहेगा, खुद का आप खुद का एनालिसिस पे आप बाय करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि गल्फ ऑयल है। गल्फ ऑयल में हमने रिजल्ट भी देखा है, रिजल्ट इतना कोई बुरा नहीं है, जो स्टॉक जिस हिसाब से पीट रहा है उस हिसाब से कोई रिजल्ट भी बुरा नहीं है। 2900 करोड़ का मार्केट कैप है, इसका आरओसी देखिए 25 का आरओसी है, डेट देखिए इतना ज़्यादा भी डेट नहीं है, 0.33 डेट है। अगर हम इसका प्रॉफिट देखते हैं ना, प्रॉफिट एक बार देख लीजिए, ऑल टाइम हाई देखिए 1100 ऑल टाइम हाई है, अभी 591 के पास में अभी करेंटली ट्रेड हो रहा है। अगर इसका हम सेल्स देखते हैं, यहाँ पे लास्ट सितंबर में 412 करोड़ का सेल्स था, अभी अगर हम देखते हैं 534 करोड़ का सेल्स है। सेल्स में तो इंप्रूवमेंट है ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर। अगर हम देखते हैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट लास्ट सितंबर में 59 करोड़ का था, अभी अगर देखते हैं तो 59 करोड़ का है। तो यहाँ पे सेल्स भी एक ईयर ऑन ईयर भी इंप्रूवमेंट है। अगर ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो sales sorry net profit flat है, अगर हम क्वार्टर टू क्वार्टर देखेंगे तो इंप्रूवमेंट है, लेकिन कोई भी प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स। जिस हिसाब से स्टॉक जिस हिसाब से ट्रेड हो रहा है ना, ये रिस्क रिवार्ड रेशियो जो है हमारा फेवर में है। देखिए प्रमोटर का होल्डिंग में कोई प्रॉब्लम है क्या? कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। एफआईआई का डाटा कोई प्रॉब्लम है क्या? कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे डीआई का डाटा कुछ प्रॉब्लम है क्या? कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इस हिसाब से प्रमोटर के पास में तो बहुत ज़्यादा होल्डिंग है, seventy one point eight percent eight two percent का होल्डिंग है। ऐसा कोई हमारे को नेगेटिव रिटर्न या नेगेटिव थिंकिंग यहाँ पे कुछ नहीं है, नेगेटिव पॉइंट कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। तो इसीलिए आप इस स्टॉक में बने रहिए। मुझे ऐसा लगता है इस स्टॉक में आपको एक बढ़िया सा रिटर्न देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो जिस हिसाब से हमारा फेवर में रिस्क रिवार्ड हमारा फेवर में है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं ऑल टाइम लो के पास में चल रहा है, देखिए ऑल टाइम जो देखेंगे अभी सॉरी 52 वीक लो अगर देखेंगे यहाँ पे 548 था, अभी देखिए यहाँ पे 591, मतलब 52 वीक लो के पास में ही स्टॉक चल रहा है।
अभी करंट मार्केट प्राइस पे अगर बाई करके चलेंगे 590 के पास में, ये स्टॉक का टारगेट आपका रहेगा 840, जो कि आपको 42% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स मैंने जो भी स्टॉक का आपको बताया हूँ ये बहुत 40% टारगेट का आपको स्टॉक बताया हूँ। ये स्टॉक में आपको मेरे हिसाब से 6 मंथ्स टू 8 मंथ्स में आपको ये 40% का गेन मिल सकता है। फ्रेंड्स अगर फिर भी ये स्टॉक में आपको होल्ड करना पड़ जाए 8 मंथ्स के जगह में 9 मंथ्स, फिर भी कोई बुराई नहीं है, क्योंकि हमारा टारगेट 40% है। 40% हम अगर साल में, मैं हमेशा 40% की बात करता हूँ, किसी स्टॉक में आपको 70% आ सकता है, किसी स्टॉक में आपको 60% आ सकता है, किसी स्टॉक में आपको 35% का आ सकता है। अगर फिर भी आपका टारगेट अचीव हो जाता है 6 मंथ्स में, ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छा सा अचीवमेंट हम, हमारे लिए हो सकता है। लेकिन ये सारा स्टॉक में रिस्क रिवार्ड हमारा फेवर में है, ये फिर से मैं आपको रिमाइंड करना चाहता हूँ, ठीक है। आप बिल्कुल डरिए मत, ठीक है। खुद का थोड़ा सा एनालिसिस कीजिए, पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रखिए, इन्वेस्टमेंट कीजिए, stock market से बढ़िया सा गेन लीजिए, ठीक है। stock market में अगर बने रहेंगे तो ही फिर आप गेन ले पाएंगे, अगर बाहर से देखेंगे stock market में डरेंगे तो फिर आप गेन नहीं ले सकते हैं फ्रेंड्स। मैं आपको फिर से आपको इतना भरोसा देना चाहता हूँ फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो से आपको थोड़ा सा भी मोटिवेशन मिलता है, वीडियो से अगर थोड़ा सा भी फायदा होता है, वीडियो को जरूर फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।